हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Onlinejobspots पे। Onlinejobspots आज आपके लिए लाया है kotak mahindra bank में जॉब। kotak mahindra bank में बहुत सारी पोजीशन पर, अलग-अलग लोकेशन पर और अलग-अलग पोजीशन पर जॉब निकली हैं। तो जॉब देखने के लिए हमें चलना होगा kotak mahindra bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आइए चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं जॉब। kotak mahindra bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं kotak mahindra bank में जॉब। kotak mahindra bank में जॉब देखने के लिए नीचे आपको जॉब ओपनिंग का ऑप्शन दे रखा है, इस पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने दो ऑप्शन खुल चुके हैं। अगर आपको डिजिटल और IT sector में जॉब चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे, वरना ऑल जॉब देखने के लिए ऑल जॉब्स पर क्लिक करेंगे। नया पेज लोड होगा फिर से, थोड़ी देर वेट करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने एक सर्च बार खुल चुका है। यहाँ पर अपना जॉब का कीवर्ड डालकर, अपनी लोकेशन डालकर आप यहाँ से जॉब सर्च कर सकते हैं, वरना आप डायरेक्ट भी जॉब सर्च कर सकते हैं। सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने नीचे कितनी सारी पोजीशन पर जॉब खुल चुकी हैं। ये सारी बिल्कुल फ्रेश जॉब है, आप देख सकते हैं। अलग-अलग लोकेशन पर और अलग-अलग पोजीशन पर ये जॉब दे रखी हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सारी पोजीशन पर जॉब दे रखी हैं। अभी मैं आपको एक जॉब के लिए अप्लाई करके भी दिखाऊंगा। पहले आप देख लीजिए यहाँ पर कितनी सारी पोजीशन पर जॉब दे रखी हैं। ये सारी बिल्कुल फ्रेश जॉब हैं। आपको जिस भी लोकेशन में जॉब चाहिए आप ऊपर लोकेशन डाल के भी सर्च कर सकते हैं, जिस भी पोजीशन पर आपको जॉब चाहिए। मैं आपको एक जॉब के लिए अप्लाई करके दिखाता हूँ।
मान लीजिए आपको ब्रांच मैनेजर की जॉब चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे, नया पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं ब्रांच ऑपरेशन मैनेजर की जॉब खुल चुकी है। नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं इसका जॉब डिस्क्रिप्शन दे रखा है आपको। इसमें आपको पूरी जानकारी बताई गई है कि आपको जॉब में क्या-क्या रोल करना है। नीचे जॉब रिक्वायरमेंट बताई गई है। ग्रेजुएट एमबीए इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है और सिक्स से एट ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है ग्रेजुएट में, और एमबीए में फोर से सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नीचे आप इसकी कैटेगरी भी देख सकते हैं। फुल टाइम की ये जॉब है बैचलर डिग्री के लिए। लास्ट डेट आप देख सकते हैं इसकी इकतीस दस दो हज़ार तेईस दे रखी है। जॉब शिफ्ट फीमेल के लिए है। लोकेशन आप देख सकते हैं इसकी बेंगलोर कर्नाटका की दे रखी है। नीचे आप देख सकते हैं इससे सिमिलर जॉब दे रखी है। अगर आपको किसी और लोकेशन में जॉब चाहिए इसी पोजीशन पर तो आप नीचे देख सकते हैं। इस जॉब को अप्लाई करने के लिए अप्लाई now वाले बटन पर क्लिक करेंगे। नया पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन खुल चुका है। यहाँ पर सबसे पहले अपनी ईमेल एड्रेस डालेंगे और I agree with terms and condition पर टिक करके नेक्स्ट करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले अपनी ईमेल एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर नया पेज लोड होगा। ईमेल एड्रेस डालने के बाद आप देख सकते हैं ईमेल एड्रेस डालने के बाद आपके सामने नया पेज खुल चुका है। नीचे देख सकते हैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन भरनी है अपनी, एक फॉर्म दे रखा है। इसके बाद आपकी ये जॉब अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। इस फॉर्म को भरने के बाद आपके पास मेल आएगा, उसके बाद आप इंटरव्यू देने जाएंगे, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा यहाँ पर, फिर आप अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब के लिए। मैं आपको बताता हूँ कि ये फॉर्म फिल कैसे करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दे रखा है अप्लाई विद लिंक्डइन। अगर आपने लिंक्डइन पे प्रोफाइल बना रखी है तो आप लिंक्डइन से भी डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, वरना नीचे आएंगे तो सबसे पहले आपको अपना लास्ट नेम डालना है, उसके बाद फर्स्ट नेम डालना है। ये आपको अपने आधार कार्ड में से देख के डालना है बिल्कुल सही सही। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो आपको टाइटल का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पर अपना जॉब टाइटल सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद आपको अपना मिडिल नेम डालना है। मिडिल नेम डालने के बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस रिटाइप करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। फिर नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं आपको अपना एड्रेस डालना है। इंडिया कंट्री यहाँ पर सिलेक्ट है। अगर आप अदर कंट्री से अप्लाई कर रहे हैं तो दूसरी कंट्री सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना एड्रेस डालेंगे कि आप कहाँ से इस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आप थ्री लाइन में अपना एड्रेस डाल सकते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पर थ्री लाइन दे रखी है एड्रेस की। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको सिटी और टाउन डालना है अपना। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर पिन कोड का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पर अपना पिन कोड डालना है। फिर अपना स्टेट डालेंगे यहाँ पर। ये सारी चीज़ें आपको ठीक से भरनी है, सही सही भरनी है बिल्कुल, तभी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रखी है। अगर आपको आपका ब्लड ग्रुप पता है तो अपना ब्लड ग्रुप डालेंगे, ये ऑप्शनल है। अगर आपको नहीं पता है अपना ब्लड ग्रुप तो आप मत डालना यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करके आपका ये फॉर्म फिल हो जाएगा। फिर आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं इस फॉर्म को फिल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। आप इस फॉर्म को फिल करें और जॉब के लिए अप्लाई करें। अगर आपको जॉब अप्लाई करने में या फिर ये फॉर्म फिल करने में कोई दिक्कत आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आप आसानी से इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, ऊपर आपको दो जॉब और दिख रही होंगी, इनमें से आप जानकारी जान सकते हैं अपोलो फार्मेसी में जॉब देखने के लिए, और दूसरी आप देख सकते हैं बंधन बैंक में जॉब। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.